हेलो वीवर्स तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Mahabharata काल के सबसे ताकतवर गदाधारी कौन थे। तो इसे जानने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहें। इस वीडियो की डिमांड हमें हरतीश भाई ने कमेंट्स में की थी। अगर आपके पास भी कोई ऐसा टॉपिक है जिस पर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर हम Mahabharata काल के महाबली गदाधारियों की बात करें तो तीन नाम ही सामने आते हैं। पहले थे भीमसेन, दूसरे दुर्योधन और तीसरे बलराम जी। भीमसेन पांडवों के तीसरे नंबर के भाई थे, दुर्योधन कौरवों के सबसे बड़े भाई थे और बलराम कृष्ण जी के भाई थे। अगर हम बात करें ताकतवर गदाधारियों की तो ताकतवर हम उन्हें ही मानते हैं जिसने युद्ध के मैदान में हाहाकार मचाया हो। बलराम जी जो कि कृष्ण जी के भाई थे, उन्होंने श्री कृष्ण के कहने पर युद्ध नहीं लड़ा था, क्योंकि अगर वह लड़ते तो दुर्योधन के परम मित्र होने के कारण वह कौरवों की तरफ होते और अधर्म का साथ देने के कारण उन्हें मृत्यु दंड मिलता, जैसे कुंती के पुत्र कर्ण को मिला था। और युद्ध न लड़ने के कारण हम बलराम जी को नहीं गिन सकते। अब शेष बचे भीमसेन और दुर्योधन। भीम और दुर्योधन दोनों के गुरु द्रोणाचार्य ही थे और उनसे शिक्षा प्राप्त करने के बाद गदा चलाने की उच्चतम शिक्षा दुर्योधन ने कृष्ण के भाई बलराम से ली थी, जो उस समय के सबसे अच्छे गदाधारी थे। दूसरी ओर भीमसेन ने अपने अज्ञातवास के दौरान महाबली हनुमान जी से गदा की शिक्षा ली थी। जब Mahabharata का युद्ध शुरू हुआ तो कौरव पक्ष ज़्यादा ताकतवर था, क्योंकि उनके पास भीष्म पितामह और गुरु द्रोणाचार्य जैसे योद्धा थे और पांडवों के साथ साक्षात भगवान यानी श्री कृष्ण थे। श्री कृष्ण की नीति से जब भीष्म पितामह मौत के शीर्ष पर लेट गए तो कौरव भाइयों की रक्षा करने वाला कोई नहीं बचा था, तो भीमसेन ने कौरवों भाइयों का नाश करना शुरू कर दिया। और दूसरी ओर दुर्योधन लड़ने की बजाय कभी गुरु द्रोणाचार्य तो कभी कर्ण का सहारा लेते निर्बलों की हत्या करता रहा। भीमसेन ने ही Mahabharata युद्ध में संपूर्ण सौ के सौ कौरव भाइयों को मृत्युदंड दिया था, जबकि दुर्योधन ने तो बस अपने भाइयों और मित्रों का सहारा लिया था। भीमसेन जब अज्ञातवास के दौरान हनुमान जी से मिले तो उनके पास वरदान रूप में दस हजार हाथियों का बल आ गया था। युद्ध के अंत में दुर्योधन के पास गांधारी के कारण एक ऐसा कवच था जिसे भेद पाना नामुमकिन था, पर उनके शरीर की जांघा ही एक ऐसा हिस्सा था जहां कवच विफल था। भीमसेन ने दुर्योधन की जांघा पर वार कर उन्हें मृत्युदंड दिया था और धृतराष्ट्र के सौ के सौ पुत्रों को मार हस्तिनापुर पर पुनः धर्म की स्थापना की थी। तो दोस्तों, यह था आज का वीडियो। अब आपको शायद पता चल गया होगा कि Mahabharata काल में सबसे ताकतवर गदाधारी कौन था। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मैं मिलूंगा आपको अगले किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।